नमस्कार दोस्तों आप लोग का बहुत बहुत सौगा थे आपके अपने चैनल राइसिंग इलेक्टिकल समय तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इन ट्रिस्टिट वायरों के बारे में जिसों फ्लेक्सिमिल वायर भी बोला जाता है तो मार्केट में बिग रहे है यह अगर आप मार्केट में जाते हो आपको कई सारे देखने को मिलते हैं सबसे मोटा तार 46 का यह कितने वाट तक का लोग जेल सकता है पॉर एक्जामपिल आट के रिपेरिंग का काम चलता है उस कंडिशन में आप शॉप पे जाते हो आपको बल्ब चीए रहता है हो सकत चलते हैं यह error दो तक में बहुत है है तो को यह बहुत है जो वाज़ हो चाहिए रहता है कि आता ता का लटना है चेंशनमें आप मेरियर काम में यह परमानें विभी ये twin twisted wire के बारे में बात हो ये दोस्तों मैं आपको बात करूँगी twin twisted wire आपको किता लूड ले सकते हैं 1070 से लेके 4070 तक के मोटे wire का efficiency बताऊंगा किता लूड ले सकता कौन सा wire अगर आपको बिल्कुल भी knowledge नहीं है twin twisted wire के बारे में तो आपको ये वेडियो आपके लिए है बस आप लोगों को एक चीछ पता होनी चीए अब जो चीछ आप यूज करोगे उसकी power rating means उसका watt कितना है तो आपको पता है कि यहां हमारा 100 watt का बर्ब है आप बोल वाला है कि यहीटर यूज करोगे तो आपको पता कि यहां यह 1.5 kilowatt का है कि 1000 watt का है बस आपको यह चीछ पता होनी चीए बाकि ऐसी calculation बताऊंगा जिससे आपको wire हरीदने में बिकुल दिक्कर नहीं होगी क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोग के खुटी calculation हो आपको किसी से पूछना ना पड़े कि जब आप जो शॉप पर वायर लेने तो शॉप की पर भी सोचे वाई कोई सेंसेर आया है शॉप पर वायर लेने तो आज की topic के point है point number one आखिप यह चो twin twisted वायर आते हैं इनको दज शॉपर क्यों बोला जाता है चाली शिपर क्यों बोला जाता है उसमें की पाइले पॉइंट नहीं बताऊंगा पॉइंट नंबर टू आखिर यह कितने टाइप्स के आते ही आगर आप मार्केट में जा तो आपको मैक्सिमुम कितने टाइप्स के देखने को मिलेंगे पॉइंट नंबर थी तुन त्षिटिग को कैसे की बाई च्रिंट्टर का कौन सा वाइर है ? च्रिंट्टर का कौन सा वायर है ? और बिना कि शी-माइक्रोमीटर के यूच की ऐसी ट्रिक बगाऊंगा पॉइंट नंबर ट्ऴिनquistटड वायर आके कित्ते वॉड्ट तक यूठ क्ले सकते ? मिस कौन सा वायर आपका किप्ता लोड ले सकता है उसकी इफेंसी बनाऊंगा जिसे आपको वायर खरीटरेने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होंगी दिक्कर नहीं होंगा मैं आपको पॉइंट नंबर फाइफ तो कॉपर हो चाहिए अल्मोनियम हों आगे वायर कितने मीटेर तक की दूरी तक इसमें रिजिस्टरंस नहीं बनता है उसको रिजिस्टरंस मीं प्रति रोग कैरेंट जहां तक बनता है कि आप लंबी दूरी तक वायर को ले जाते हो कॉपर का या नहीं बनता यह बताऊंगा इससे आपका एक फारा सबसे बड़ा यह होगा कि लंबी डूरी होगी तो कौन सा वाय यूज करना है तो बिना कीजिन देवी किये आज के शौपिके शुरू करते हैं और लेते पूरा वैगा सबसे पहला पॉइंट था कि वह चौदा शुटर को क्यों चौदा शुटर बोलते हैं उसको देखिए मार्के में जब यह तार रिखते हैं तो यह आपके 10 शुटर आता है और ही बहुत सारे आते और 4 शुटर भी आपका आता है मगर आखिर इसको 10 शुटर 14 शुटर या 4 मतलब है ना देखिए सबसे पहले मैं आप लोग को 14 का मतलब बताता हूं तो अगर आपनों को 14 शेतर वायर की होगा यहां पर में पार 14 शेतर वायर है अब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसकी जो PVC है इसको रिमूब कर लेंगे यह देखिए पीवीसी रिमूब हो गई अब देखिए 14 का मतलब पता क्या है यहां पर इसके जो कंडेक्टर है ना उसके जो स्टेंडर्ड है है ना एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नो दर गयरा बारा तेरा चौदा है ना वह आपके चौदा है है ना आप अपने घर में कोई भी ट्वी ट्विश्टर पर रखा करेंगे तो उसमें जितने स्टेंडर्ड होंगे है ना यसे थेलिस है तो इस में चौदा है तो इसका मतलब चौदा हो गया और अग dir भाई मसला प्रस दण गया कि नंबर ओ कंडेक्टर है देखिए इसके सारे कंडेक्टर को एक किनारे करके केवाल एक स्टेंड को ले लिए यह कंडेक्टर सारे किनारे होगा इसका एक जो स्टेंड है ना उसको अगर आप माइक्रो मीटर से गेज करोगे ना तो उसका जो आएगा कि एंट युटेंट वायर गेज वह आपको आये का पॉइंट 0076 स्क्वायर आएगा है ना अगर आप इसको गेज करोगे हैना तो चौत का मतलब भी आपका क्लियर हो गया और ताथ में आपका पहला पॉइंट भी क्लियर हो गया दोश्मलों का दूसरा तरकी तूिंग ट्विस्टड वायर यह कितने टाइप्स की आते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मैं ने बहुत प्यारा सा यहां पर सबसे मोटा था है आप आप देख सकते हैं उसके अलावा यह फिर सकते हैं किवार्च आप देख सकते हैं तो आपका दूसरा पॉइंट भी क्लेयर हो गया है तो सब्सक्राइब करने कि कौन सा कित्ते चेतर का है तो यहां पर मेरे पास रखा हुआ है सबसे पतला था दच चेतर का अगर हम इसकी पीवीची को रिमूब करें हाला कि कई लारे लोग पहले तरही जानते होंगे तो यहां पर आप इसके जो कंड़ेक्टर ने उसका एक एक स्टेंड अगर काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ यह अखरी लगा दस इसके दस इसी तरीके स से आप अगर इसका काउंट करोगे तो इसमें 14 निकलेंगे इसका काउंट करोगे तो 40 निकलेंगे मिन जितने स्टेंडर उसके बाद आपको शेतर लगा देना है और आपको पैचान भी है कि इसमें अगर 10 तार है तो 10 शेतर है 14 तार है 40 तार है तो 40 शेतर या 30 तार है तो 30 कित्ते चैटतर का तार हमाई घर पर रखा हुआ दो तो उससे हम कितने वाट तक का लोड चला सकते हैं आगे यह भी हम दोस्तों जानेंगे तो आपका तीसरा पाइंट भी क्लियर हो गया है कि कौन सा ट्विंट वाइर आखिर कित्टे वाट तक का लोड ले सकता है तो मार्केट में सबसे ज़्यादा वाइर 14 चैटर है क्योंकि मल्टी स्टेंड वाइर उतने कई सारी चीजिजों में दुस्तों 14 चैटर ही आपका काम हो जाता है टेंड वाले लाइट वाले सब ही लो आप इसके एक स्टेंडर को मैं लेता हूँ है ना इस तार से सिंकल से आप 100 वाट तक का बल जला सकते है मना एक यस एक स्टेंडर्ड इधर रखिए इसके सारे स्टेंडर्ड को हटा कार्ड के हटा दिए इसको न्यूटर फेस्ट दे दिए आप इससे एक सव वार्ट का बल बहुत अराम से जला सकते थे क्यों चुकि देखिए बदलते जमाने के साथ अब वह ओरिजिनल 14-16 मार्केट में दोस्तों नहीं आ रहा है जितनी भी कंपनिया सब हलका ही 14-16 बना रही है मिस अंडर गें 14-16 मार्केट में बिख रहा है जिस 14-16 से आप 100 वार्ट तक का लोड जला सकते थे उसी से डिवाट बैट 2 कर दिया गया है कि मिस आप 50 वार्ट तक का ही लोड दे सकते 14-16 से हैना ऐसा क्यों किया गया देखिए पहले भारी आते थे उसको हलका कर दिया गया वाब अगर पंके अगर पर्टिस करने जाओगे तो बड़े हलके कर दिये गया है यहना उसी तरीके से तार भी हलका कर दिया गया है जोकि आदमी ज्यादा इंवेस्मेंट नहीं करता जाना चाहता है कुछी लोग बहुत ज़्यादा investment करना चाहते हैं यह तरीके से company ने का कि हम सस्ते में तार देंगे है ना तो मगर दोस्तों ऐसा नहीं रह गया आप इससे इसका गेज जो फुल गेज था उससे यह अंदर गेज में आ गया है आप पचास पॉट से ज्यादा इसको अगर दोगे तो वायर आपकी हीड हो जाएगी इसलिए मुझे को यह वीडियो बनाना पड़ा खात कर उन लोगों के लिए कि बाई यह जो तुन टुस्टेड वायर होते हैं यह हर घर की जरुवत है टेंपरी काम में समय इतका यूज होता है और यह काफी सस्ते आतने हैं बहुत होते हैं तो आपको अगर बात चाहते हैं कि आपको यह पांचो वाट की हाईलोजन जलानी है अब आप चाहते हो तो कैसे कैसे करोगे तो आप यहां पर लिखेंगे चौदा इंटू 50 50 क्यों देखें चौदा शेतर तो आपका अतार हो गया 50 इसलिए लेंगे चोकि आपका यह एक पचाहस वाट तक का लोट जेल सकता है अब आपको चौदा से इसलिए करना चौकि आपके चौदा स्टेंडर्ड है इसको अगर आप इंटू करोगे चौदा तो इस तरीके से आप कल लोगे मगर अगर मैं आप से कहूं कि आपको चौदा शेतर तार से दो हाइलोजन जलानी है वह भी 500 वाट की पांसो वाट की दो हाइलोजन जलानी चौदा शेतर से क्या दोस्तों जल पाएगी आप बताओ चौदा शेतर तो आपका अमात 700 वाट तक काई लोड ले सकता है और जो आपके हाइलोजन वह एक हाजार वाट की क्या जला पाएगी नहीं जला पाएगी जो कि 300 वाट जो ज्याता है वाइर आपका हीट हो जाएगा एक दूसरे में चिपक जाएगा ज्यादा दिल जलेगी में उसनों क्या करेंगे हम लोग करने फिर सेट वार हैं मैं आप लोग के लिए जांगा रहता है आप लोग के लिएट 150 वार तक की उपिंसियंजी है तो आपको आप अगर चाहें तो के लिह ले सकते हैं लोगों डियो अखेश gera और श्रीड के लिए कि आपको इसकी efficiency पता चल जाए और अब मैं आप लोग को बताता हूं कि भाई देखें आपको दो हाइलोजन जिलानी की दो हालेजन आपकी पांसो पांसो वाट की एक हजार वाट हो गया है अब अब अगर चाहें कि भाई हम तेज शेत्तर से जलाने अठारा शेत्तर तो अठारा इंक्ट अगर आप पचाँ करोगे तब भी आप पर नॉसाही आएगा इससे बी आप दो हाइलोजन मत जलनाए अब तेज छित्तर से अगर आप इंक्टो करोगे पचास हो तो इस इकल तू ग्यारा सो पचास आपका आ जाएगा तो आप इससे हाइलोजन दो हाइलोजन जला सकते हो मनलब एक हजार वाट तक का लोट आप दे सकते हो यही आपकी कैलकुलेशन है कि आप जब जब मार्केट में लेने तो आपको पूछना ना पड़े पस आपको जो आपकी पावर कि आप जो भी चीज यूज करोगे हैना होता कि ना दोस्तो कुछ कुछ देखे कूलर वगरा है यह आपके रात में बारा बज़े से लेके सुबह आठ बज़े तक भी दूस्तों चलते हैं तो मलब आटा गंटे तक कूलर चला है तो इस कंडिशन में आप वायर थोड़ा है लेडियोस करो हैना हम यह यह नहीं कहोंगा कि भाई आपका अगर तेखे कूलर है वह थीन सौ वाट तो इसका फैन हो लिया यहना बीस वाट्स की मोटर हो जाती है ग्याद ग्वेत अमें रखता है तो इन सब दो मिला आ कर्की आपका हो जाता है कम से कम पालने गांटा मोट जो यह आप wire देखने है copper का wire है है इसकी quality अगर अच्छी नहीं होगी तो copper का तार आपका heat हो जाएगा को लोग लेंगे उससे ग्रेट दर efficiency का आप लोग है और एक आपके सामने आप लोग के लिए इसका आप लोग को इसका आंसर देना है बाइदावे भाई ठेंड का मौसा में आप heater चला रहे हो यह गोल वाला यह आपका पंदरा सो वाटका है मींस देड़ किलोवाटका है अब आप जल चलेगा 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 यह जो कि तीच शेतर की efficiency 15000 है 46 जैड़का है चलेगा आप आपको आर्पके आठ को फैर्म करो और गोल वाले हीटर में लगा दो बहसरीन दोस्तों चलेगा इसी कैलकुलेशन से आपको वाय खरीद ना है आप आपको को कोई प्रब्लम नहीं होगी को खईदने में चुकि ऐसा फॉर्मुला मैंने आप लोको बता दिया है कई लोग दूसरो एक्टेंशन में आपके तीन सॉकेट हैं किसी में दो सॉकेट हैं आप एक से कूलर चलाओगे एक से वाशन मुशीन चलाओगे एक से अपने लैप टॉप चार्ट करोगे तो जितने यह जो वायर है ना इससे खास कर आप देखे इसकी जो मैक्सिमम एफिशेंसी है वह केवल 2000 वाट ही है चारीचेटर की मिन्नम पांप सो मैक्सिमम दो हजार अब आप 2000 वाट के उपर की चीज भाई से बिकुल भी मत चलाना मला बकर नहीं कहा रहा हूं उनिस सो वाट भी है क्योंकि है कि अगर आप ज्यादा वाट की चीज चलाओ गए कि इसकी एफिशेंसी लाजची दो हजा रहे है तो आप अथारा सो दोनीस सो के नीचे चीजों को चलाईए गा चारीच शेतर के तार पे 2000 के लिए यह हई नहीं यह वायर 2000 वाट पर ही खतम हो जाता है उसकी कि मार्के में कॉपर वे बिख रहा है effectivement वायर कोई कोछ खराब नहीं होता है अब इसमें बात आती है कि कितनी मीटर की दूरी में कुमें बनता है कॉपर रिपी स्टेंस इलमुने में देगि है का क्या बाता बता झा हुँ अगर आपका कॉपर का वायर है ना इसको अगर मतलब होता है ना पता हो है करेंट में रुकावट आप अपने घर पर कोई टेंपरी कनेक्शन खीच के लिए आरो किसी के दूसरे घर में या कुछ आपका टेंट लाइक का काम है है ना उस वायर को आप 20 मीटर से दूर नहीं लिया सकते हैं यह कॉपर का एक वह है 20 मीटर तक आपको यहां पर हुआ अराम से करेंट स्लोग हो रहा था 20 मीटर के उपर आपकी रेजिस्टन्स आने लगा मतलब जो करेंट को फिलो होने में दिक्कत होने लगी करेंट पूरी तरीके से नहीं जा रहा है इसमें वायर है तो कई साइक दिक्कते आ सकती है 40 मीटर से जादा 40 मीटर तक उसमें रेजिस्टन्स नहीं बनेगा आप 40 मीटर तक अराम से उसको यूज करो अराम से बढ़िया से करेंट फ्लोगा मीज अगर आपका ज्यादा डिस्टेंस का काम है तो आप अल्मुनियम का तार कोई खराब नहीं होता है वो अलेक चीज के यूज होता है मेकेनिकल स्टेंथ उसमें अच्छी दुस्तो रहती है चुकि बाई अल्मुनियम में आपका 40 मीटर तक रेजिस्टन नहीं बनता है तो इसी आपका पांच्पा पॉइंट दूस्तों क्लियर हो गया है दोस्तों और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो आप सुमाइब स्टों